नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। यूक्रेन युद्ध एक साल पूरा हो गया। इस युद्ध को चलते हुए और इसने किस तरह से विश्व राजनीति को, विश्व कूटनीति को बदला और खुलकर मैदान में यह साबित किया कि दरअसल यह युद्ध सिर्फ एक छोटी सी धरती के लिए नहीं, सिर्फ कुछ लोगों के लिए नहीं, सिर्फ रूस और यूक्रेन के बीच नहीं, दरअसल यह युद्ध है नेटो और रूस के बीच। और इसने जिस तरह से युद्ध विभीषिका में पूरे europe को ढकेला है, जिस तरह से बड़े पैमाने पर वहां नागरिक सड़कों पर उतर के प्रदर्शन कर रहे हैं, उससे एक बात साफ हो रही है कि युद्ध चाहने वाली ताकतें युद्ध मांग रही हैं, टैंक भेज रही हैं और वहीं दूसरी तरफ अमन की शक्तियां लगातार कमजोर हो रही हैं। एक साल में क्या हासिल किया यूक्रेन युद्ध ने, क्या सबक सिखाया, इस पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, यूक्रेन युद्ध को एक साल हो गए। एक साल के भीतर हमने अलग-अलग दौर देखे। क्या एक साल में हम ये सोच सकते हैं कि कुछ युद्ध से शांति की ओर बढ़ रहे हैं या युद्ध युद्ध और हथियार की तरफ बढ़ रहा है या पूरा इलाका?
इस वक्त तो देखते हुए लग रहा है कि शांति की कोई पहलकदमी नहीं हो रही है। किस तरह शांति आ सकती है वो रूस बता चुका है, यूक्रेन उसको स्वीकार नहीं करेगा और नेटो उसके पूरे पीछे पूरी ताकत लगा रही है, हथियार दे के, पैसे दे के। तो ये इस वक्त लग नहीं रहा है कि कोई दोनों तरफ से कोई शांति की प्रस्ताव टेबल पे है। <clears throat> पहले दो महीना तीन महीना में लगा था कि शांत हो सकता है, पर वो उस वक्त इस वक्त वो नज़र नहीं आ रहा है। अगर हम देखें इस वक्त लड़ाई bakhmut इलाके पे काफ़ी तेज़ी से चल रहा है।
यहाँ बताया जा रहा है कि रूस ने चारों तरफ से घेर रखा है।
और ये कहते हैं कि bakhmut अगर इसका गिर ये गिर जाता है, यूक्रेन के हाथ से निकल जाता है, तो इसके लिए रास्ता खुल जाता है और भी आगे आने की। और जो इनकी पहले से लड़ी रही है कि डोनबास के जो इलाके हैं, डोनिया, ये जो पूरा इलाका डोनेट्स्क की है, तो इसको वो कब्जा करने के लिए इसमें सहूलियत हो जाएगी।
जी, जैसे हम पहले भी बता चुके हैं कि ये जो पूरा इलाका है डोनबास वाला, नीचे वाला, ये रूसी भाषा बोलने वालों का है और यहाँ पर काफ़ी समय से एक आंदोलन चल रहा था।
2014 की संघर्ष इसी पे था कि उनके हमें ऑटोनॉमी होनी चाहिए, अपनी भाषा के इस्तेमाल देश हमारे इस इलाके में होनी चाहिए। दोनों यूक्रेन मान नहीं रहा था, इसीलिए लड़ाई शुरू हुई थी। और ये लड़ाई अब चल के आगे चल के यूक्रेन और रूस के बीच में हो रहा है, जिसके पीछे पूरी ताकत हमने पहले जिक्र किए हैं कि नेटो की है।
जी।
तो ये जो लड़ाई है ये डोनेट्स्क डोनबास रीजन के लिए अहमियत रखती है। लुहांस्क को पहले ले चुके हैं, अब अगर ये हो जाएगा तो डोनबास इलाका जो कहते हैं, दो जो प्रांतों को लेके ये रूस के हाथ में चला जाएगा और इनके जनता पहले से ही मान चुकी है कि रूस का वो हिस्सा बनना चाहते हैं, वो यूक्रेन के हिस्सा नहीं बनना चाहते। तो ये लड़ाई इसीलिए इसकी इस वक्त अहमियत है।
जी।
पर सवाल ये है कि यूक्रेन का काफ़ी शक्ति यहाँ पे लगा हुआ है। तो कहा जाता है कि यूक्रेन सेनाओं की करीब आधी शक्ति इस वक्त इस इलाके में इलाके में है। और यहाँ अगर इस तरह का फॉल होता है, इस तरह का bakhmut के हाथ से निकल जाता है, तो संभावना ये है कि ये रास्ता खुल जाता है डोनबास को लेने का। और इसके बाद कहाँ तक लड़ाई चलेगी, कितना अंदर पहुंचेगी, क्या होगा, वो बात की बात है।
जी।
पर एक तो चीज़ जो होता है, अहम चीज़ है कि एक उनके पास डोनबास रीजन का पूरा हिस्सा उनके पास चला जाए,
पूरा हिस्सा, पूरा एक तरह से कहें कि वो रूसी कब्जा अपना स्थापित करने में कामयाब हो जाएंगे।
कामयाब हो जाएंगे। और इसके बाद ज़ापोरिज़िया का भी, भी कुछ हिस्सा यूक्रेन के पास है, खरसोन तो खैर एक हिस्सा वहाँ भी यूक्रेन के पास है, वहाँ लड़ाई चलेगी, ओडेसा तक पहुँचेगी नहीं, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर है ओडेसा, यहाँ तक चलेगी नहीं। ये सब सवाल भविष्य के लिए है, इस पे कोई भविष्यवाणी हम करते नहीं है, क्योंकि मिलिट्री चीज़ों पर हमारी आ, कोई क्या कहेंगे आ, कोई विशेषज्ञता नहीं है।
जी। इस पे विशेषज्ञता नहीं है क्या? जी जी।
तो इसीलिए अभी इसको देख के लग रहा है कि शांति की इसके पीछे कोई शक्ति नहीं है। शांति अगर स्थापना करना है तो कुछ लोगों को इस पर अगुवाई करना पड़ेगा।
जी।
कोई देश उस अगुवाई करने के लिए इस वक्त तैयार नहीं है, राज़ी नहीं है, करना नहीं चाहता।
और मुझे लगता है कि इसके उलट दिखाई दे रही हैं कई चीज़ें, जो यूरोपियन यूनियन की समिट हुई और उसमें जो दृश्य दिखाई दिया, जिस तरह से जेलेंस्की को लेकर सारे देश कह रहे हैं कि हाँ हम हथियार देंगे, हम टैंक देंगे, तो वो दिखाई दे रहा है कि जो एक साल पहले जब हम और आप इस स्टूडियो में चर्चा कर रहे थे तब बहुत कम लोग थे जो नेटो और रूस के बीच इसे युद्ध मानने को तैयार थे। आप मुझे लगता है सबसे पहले दिन से ये कह रहे थे कि यूक्रेन की धरती पे युद्ध है, लेकिन असल युद्ध नेटो की शक्तियों और रूस के बीच में है। शायद आज जिस तरह से टैंक पहुंचने की सारे लोग कह रहे हैं कि हम देने को तैयार हैं, हम देने को तैयार हैं, तो मामला तो बहुत साफ लग रहा है कि खुल के खेल हो रहा है एक साल के भीतर।
देखिए, जैसे कहते कि दो या तीन आर्मी यूक्रेन की इस वक्त इस लड़ाई में रही है। पहला आर्मी दो तीन महीने में वो उसका ख़त्मा हो गया था। टैंक वगैरह जितने थे उनके पास वो ख़त्म हो गए थे। उनके पास जो आर्टिलरी पीसेस थे, आर्टिलरी की शेल्स थे, वो ख़त्म हो गए थे और दूस, दूसरे जगहों से उसकी पूर्ति की गई थी। दूसरी आर्मी बनाई गई थी, उसमें टैंक्स दी गई थी, शेल्स दी गई थी। सब देने के बाद वो पुराने सोवियत संघ के ज़माने की या पुराने रूसी टैंक आर्टिलरी वगैरह थी जो ईस्ट europe से उन्होंने संग्रह करके दिया था ukraine को, पर वो भी ख़त्म हो गया।
लिया था जी।
तीसरा दौर है, कुछ लोग कहेंगे चौथा दौर है, तीसरा दौर है, दूसरा दौर हाई, तीसरा दौर हाईमार्स वगैरह के कुछ लोग कहेंगे। मैं इसको तीसरा दौर का ही अंश मानता हूँ कि जब से नेटो के अस्त्र मुख्य रूप से ukraine पहुंच रहा है कि मुख्य लड़ाई वो नेटो के अस्त्र से कर रहे हैं।
तो मुझे लगता है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर ये आप हमारे दर्शकों को समझाएं कि एक साल के भीतर क्या ये सारा जो ग्राफ है ये क्या कह रहा है।
अब इसको देखें अगर तो पूरा सहायता जो नेटो एलाइज दूसरे देशों में मिलके ukraine को दिया है, अमेरिका उसमें सबसे मुख्य है, तो उसको अगर जो जोड़ेंगे तो 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है
100 बिलियन डॉलर एक साल में,
एक साल में, 12 महीने में 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है। उससे उसमें करीब आधा हिस्सा मिलिट्री एड है, तो मैंने 50-60 बिलियन तो मिलिट्री एड इन देशों से गया है। कितना बड़ा है अगर आप देखना चाहें तो देखिए कि इसमें पूरा दुनिया की मिलिट्री खर्चा क्या होता है और उस पर सिर्फ सिर्फ इस वक्त देखिए रूस की कितना खर्चा होता है कि करीब 66 बिलियन डॉलर्स रूस की खर्चा होता है सामरिक शक्ति पे, मिलिट्री बजट उनका 66 बिलियन डॉलर्स है। नेटो के सब सब देशों को मिला के मिलिट्री एड जो उन्होंने दिया है करीब 50 से 60 बिलियन डॉलर हो चुका है।
50 से 60 ऑलरेडी हो चुका है।
और इस पे भी बहुत सारे मिलिट्री एड छिपी हुई है। ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, मान लीजिए मिलिट्री हॉस्पिटल्स के हो सकते हैं, जनरल बजट में है, और मिलिट्री का खर्चा उससे निकल सकता है, जैसे आपके सैलरी देना हो। तो इसीलिए इन सब देखते हुए पूरी रूस की जो मिलिट्री बजट की उसकी बराबरी नेटो इस वक्त ukraine में सहायता के रूप में दे रहा है। तो वो देखते हुए कहना कि नेटो की लड़ाई नहीं है गलत साबित होगा। और इस वक्त उनके हथियार क्योंकि ख़त्म हो चुके हैं, तीसरा दौर है, चौथा दौर है उनको हथियार देना। अब उन्होंने टैंक और एयरक्राफ्ट देने की बात कर रहे हैं।
जी।
पहले उन्होंने कहा था टैंक भेजेंगे नहीं, जर्मनी ने कहा कि हम लेपर्ड टैंक नहीं देंगे जब तक अमेरिका अब्राहम टैंक ना दे।
जी।
अब अमेरिका भी राज़ी है, जर्मनी भी राज़ी है, टैंक भी आना वहाँ शुरू शुरू हुआ वहाँ से।
जी। शुरू हो चुके हैं।
तो उसका क्या लड़ाई पे बहुत ख़ास फ़र्क पड़ने वाला है? मेरे ख्याल से नहीं, क्योंकि पहले भी ukraine के पास टैंक था और इस वक्त लड़ाई जिस मोड़ पे है, चंद सौ डेढ़ सौ टैंक नेटो की देशों से आके बहुत बड़ा फ़र्क नहीं करने वाला है इस लड़ाई में।
जी।
ये लड़ाई जिस रास्ते पे चल रहा है, मेरे ख्याल से क्या कहेंगे इसकी एक लॉन्ग ड्रॉन आउट लड़ाई लड़ाई चल रही है, जिसपे दूसरे, एक दूसरे देश की सेनाओं को ध्वंस करने की कोशिश कर रहा है।
हम्म।
रूस का लगता है जो क्या कहेंगे स्ट्रेटजी यही है कि यूक्रेन के सेनाओं की ताकत को ख़त्म करे, ताकि शांति तभी होगा जब यूक्रेन कहेगा कि और लड़ाई नहीं कर सकते।
हम नेटो वाला सारा जो फॉरवर्ड मार्च है उसका, उसको रोक पाएंगे।
लेकिन नेटो से रसद तो लेंगे, पर नेटो सोल्जर्स तो नहीं भेजेंगे, लड़ाई तो उनको खुद करना है। तो यूक्रेन का इसीलिए मिलिट्री ताकत को घटाने का यही है कि उनकी वेपनरी तो अलग बात है, उनकी सोल्जर्स धीरे धीरे ये तो कम होते जाएं,
जी। जी। कम होते जाएंगे। जी। जो bakhmut में दिख भी रहा है जिस तरह से उन्होंने घेरा है उसको।
कम होते जाए, अस्पताल पहुंच जाए, इस तरह से धीरे धीरे सेनाओं की जो ताकत ख़त्म हो जाए, तब शायद फिर शांति की बात हो सकती है।
जी।
पर रूस के साथ नेटो के बीच पे इस वक्त जो दरार है वो मिल ख़त्म होने वाला दिखता नहीं।
जी, आपने जिक्र किया दरार का। एक जो बहुत अहम खुलासा हुआ है जिसके बारे में बातचीत बहुत कम है और वो खुलासा बहुत ख़ास है क्योंकि आ, उसके बारे में जिस तरह से पर्देदारी है, जिस तरह से पूरा एक साइलेंस है, खामोशी छाई हुई है पूरे अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में और ख़ास तौर से जो पश्चिमी मीडिया है, जबकि वो खुलासा ऐसे पत्रकार ने किया है जो अमेरिका के ही हैं, जिनको पुलित्जर अवार्ड मिला है, सेमोर हर्ष की बात मैं कर रही हूँ। और उन्होंने ये खुलासा किया जो 2022 में 26-27 सितंबर को nord स्ट्रीम पर ब्लास्ट हुआ था। और यहाँ हम दर्शकों को बताएंगे, आप थोड़ा सा दिखाएं भी तो अच्छा रहेगा कि ये nord स्ट्रीम यानी क्या, क्योंकि आजकल भूल भी लोग जाते हैं काफ़ी, क्योंकि बहुत अहम ये पाइपलाइन है, ऐसी पाइपलाइन जिसमें रूस से जर्मनी में नेचुरल गैस जाती थी। ये खुलासा क्या है और क्या अहमियत रखता है?
पहले तो सेमोर हर्ष की चर्चा करें कि seymour hersh वो व्यक्ति है जिन्होंने माइलाई मैसेकर का जिक्र किया था, पहला खुलासा किया था वियतनाम में। हमारे पीढ़ी के लिए माइलाई मैसेकर बहुत अहमियत रखती है क्योंकि वो एक पूरे गांव के आबादी को हथियार से ख़त्म करने की दृश्य उस वक्त हमारे सामने आई थी। बहुत बड़ा धब्बा था अमेरिकी मिलिट्री पे।
सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर में, जी।
हाँ, वियतनाम जंग के जब हो चल रहा था उस वक्त। इसके बाद और भी बड़े बड़े खुलासा किए हैं, पर रिसेंटली अबू गरीब इराक में प्रिजन में जो हो रहा था उसका भी खुलासा किया है। तो ये तो दो हमारे सामने ज्वलंत उदाहरण है जो उनकी पत्रकारिता कैसे रही। तो इस बात की जिक्र नहीं हो रही है कि अखबार में इनकी पत्रकारिता गलत है या गलत उन्होंने छापा है, पर यह आ रहा है कि उसका कंप्लीटली इग्नोर करके उसकी नाम न लेके उसको एकदम जो कहेंगे उसको अंधकार में रखा जा रहा है। तो जिक्र भी ना हो, जो आपने कहा ये सबसे बड़े अहमियत रखते हैं, कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस जो कह सकते हैं, ये चल रहा है।
हम्म।
अगर आप देखें तो नॉर्ड स्ट्रीम की दो पाइपलाइन जो यहाँ दिख, दिख रही है, ये जा रही है, और ये अहमियत इसीलिए रखता है कि यहाँ डायरेक्टली रूस से जर्मनी को गैस पहुँचा, पहुँच सकता है।
जी।
दूसरे पाइपलाइंस और भी पाइपलाइंस है, पर वो जैसे यूक्रेन के बीच में से जाता है, ये तो आपका, ये भी यूक्रेन का बीच में से जा रहा है, आप देखिएगा पोलैंड के बीच में से जा रहा है।
जी।
तो जर्मनी को गैस मिलने के लिए सबसे आसान तरीका था नॉर्ड स्ट्रीम, उस पर कोई रुकावट कोई कर नहीं सकता था। और इसीलिए जर्मनी का ये प्रोजेक्ट इसीलिए चला था कि जर्मनी सबसे बड़ा खरीदार है गैस की europe में, तो इसीलिए उनकी इंडस्ट्रीज़ के लिए, उनकी जनता के लिए गैस यहाँ से मिलेगा, रूस से मिलेगा। ये बहुत पुरानी है, आज की नहीं है। इस साठ, साठ के दशक से शुरू हुआ था, पाइपलाइन से रूस से वेस्टर्न europe पे गैस पहुँचे।
जी।
पर इसको नज, क्या कहेंगे, नज़र में अमेरिका का था कि नॉर्ड स्ट्रीम वन फिर भी हमारा कब्जे में कुछ है, क्योंकि वहाँ पर इक्विपमेंट हमारा कुछ है, तो सैंक्शंस में वो हम उसको ला सकते हैं। नॉर्ड स्ट्रीम टू पूरी तरह से रूस ने बनाया हुआ था, उस पर कोई सैंक्शंस काबू में नहीं आएगा। तो उस पर अगर गैस आता तो उसको अगर हम नहीं रोकेंगे तो जर्मनी का जो रूस से गैस आना वो बंद नहीं कर पाएगा, बनी रहेगी।
मतलब उसकी निर्भरता बनी रहेगी और वो पूरी तरह से अमेरिका और नेटो के साथ नहीं खड़ा होगा।
तो ये देखते हुए, और ख़ासतौर से जर्मनी की जनता भी ये कह रही थी नॉर्ड स्ट्रीम टू को चालू करो, हमें गैस की ज़रूरत है, हमें सस्ता गैस की ज़रूरत है। तो वो करने के लिए नॉर्ड स्ट्रीम उनके लिए खोलना ज़रूरी था। प्रेशर माउंट कर रहे थे शोल्ज़ के ऊपर, जो उनकी चांसलर है उनके ऊपर प्रेशर बन रहा था।
जी।
तो अमेरिका ने पहले ही घोषणा कर दिया था कि नॉर्ड स्ट्रीम टू को हम चालू नहीं होने देंगे।
हम्म।
तो जब पूछा जर्नलिस्ट ने कैसे करेंगे, तो शॉल्स खड़े हुए थे, उनके सामने कहा वो हम जानते हैं कैसे उसको ख़त्म करना है। तो बाद में विक्टोरिया न्यूलैंड तो खुद, खुद अभी बोल चुकी है कि नॉर्ड स्ट्रीम को हमने भेज दिया है समुद्र के नीचे।
हम्म।
तो ये जो बातें हैं, इसके ऊपर जब खुलासा seymour hersh का होता है कि कैसे हुआ, कब हुआ, norway को इसमें शिरकत है जो पहले कभी नहीं आया था।
हम्म हम्म।
अगर हम देखें, ये है उस, हाँ, पूरे इलाका को देखिए, ये है नॉर्ड स्ट्रीम वन और नॉर्ड स्ट्रीम टू के दो पाइप है।
हम्म हम्म। इधर से। हम्म।
यहाँ पर तीन ये होल्स है और यहाँ एक होल है। ये नॉर्ड स्ट्रीम वन है, ये नॉर्ड स्ट्रीम टू है, ठीक है।
जी। ये, ये वाली नॉर्ड स्ट्रीम टू है।
हाँ, जो पीली वाली है नॉर्ड स्ट्रीम टू है, ब्लू वाली जो है नॉर्ड स्ट्रीम वन है।
जी, nord stream to है। जी।
तो ये जो आपकी तारीख आप दे रहे थे छब छब्बीस सितंबर, छब्बीस सत्ताईस सितंबर में वहाँ पर चार ऐसे होल्स हुए उस पाइप में और बहुत बड़ा, बड़े पैमाने पर मीथेन लीक हुआ।
जी, छब्बीस सत्ताईस सितंबर।
इतना बड़ा मीथेन लीक दुनिया में कभी हुआ नहीं है, ये कहने लोग कह रहे हैं। तो ये जो हुआ है इसीलिए कि यहाँ पर सबोटाज हुई है। सभी इसको मानते हैं कि आप कि उनके बाद में जर्मनी, स्वीडन, डेनमार्क, इन सब की जो है छानबीन हुई, सब कह रहे हैं कि हाँ साबोटाज तो हुआ है। किसने किया,
यानी साजिश हुई, एक षड्यंत्र हुआ। हम्म जी हाँ, नहीं, मैं यहाँ पे ये भी दर्शकों को याद दिला दूं कि उस समय रूस के ऊपर बहुत बड़ी निशानी लगी थी, बहुत बड़े सवाल हुए थे और तकरीबन ये तय करने की कोशिश की गई थी मीडिया के ज़रिए कि सारा आ, काम जो है
किसने किया है उसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं है। नहीं, तय करने की कोई कोशिश नहीं थी, सिर्फ कहा गया कि रूस ही ने किया हो।
हाँ, रूसी ने किया होगा, मतलब कोई और सवाल ही नहीं आया था।
हाँ, कोई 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 सबूत की सवाल ही नहीं था।
जी।
ये भी नहीं कहा गया कि आप लोग छानबीन कर रहे हैं उसकी रपट दीजिए, किसी ने नहीं मांगा, क्योंकि सबको मालूम था रपट अगर मांगेंगे तो जाहिर हो जाएगा रूस ने नहीं किया।
हम्म जी।
रूस की अपनी पाइपलाइन है, जर्मनी पे उसका प्रभाव है, क्यों करेगा अपने वही पैर पे कुल्हाड़ी क्यों मारेगा?
हम्म नहीं, और उससे उसको युद्ध में फायदा था। जी।
तो ये तो हकीकत था कि उसको वो उसका उसमें कोई स्वार्थ नहीं था उसकी nord स्ट्रीम टू को पंक्चर करे।
हम्म हम्म
तो ये पंक्चर करने की जिसकी नियत और जिसकी स्वार्थ कह सकते था वो तो अमेरिका था, क्योंकि सबसे ज़्यादा तेल किसने बेचा है इसके बाद? अमेरिका ने एलएनजी बेचा है europe को चार चार पाँच गुना दाम पे, वही गैस का दाम चार पाँच गुना हो गया।
हम्म हम्म
और norway भी बेचा है। और यही दो देश है जिसकी बात seymour hersh ने किया है कि ये दो देश इसमें शिरकत करके,
मतलब इसमें इसमें norway भी है शामिल।
norway भी शामिल है और अमेरिका तो शामिल है ही, मुख्य अगुवाई उसने किया है। तो वहाँ पर एक क्या कहते हैं बाल्टिक ओशन जो है, ये बाल्टिक सी है, तो इसमें यहाँ पर उनकी सी एक्सरसाइजेस चल रहे थे।
जी।
तो nato के करीब सब देश थे और भी कुछ देश शामिल थे, वहाँ एक्सरसाइजेस हुए थे और जून जून जुलाई के उस वक्त हुए थे। तो seymour hersh का कहना था उस वक्त डेप्थ चार्ज लगाए गए थे डाइवर्स के ज़रिए इन पाइप्स पे, और विस्फोट बाद में कराया गया था। उस विस्फोट में norway का एक प्लेन है, norway जहाज भेज के वहाँ पर कहीं यहाँ पर आके एक सोनार बुओ जो कहते हैं, जो समुंदर पे रहता है, उसको डाल दिया और उसके वो ट्रिगर था कि एक सोनिक ट्रिगर भेजा, उसके वजह से डेप्थ चार्ज का टाइमर चला और उसमें विस्फोट हुआ।
और फिर वहां से यहाँ विस्फोट होता है चार जगहों पर।
चार जगहों पे करीब करीब एक दिन के अंदर विस्फोट होता है।
जी।
इनका कहना डेप्थ चार्ज पहले लगाया गया और ये सोनार ड्रॉप करके इसकी विस्फोट बाद में हुआ।
तब डेट्स क्या है, कैसे हुआ, वो इतना जिक्र डिटेल्स पे नहीं जा रहे। कुछ लोग कहेंगे नहीं नहीं तीन महीना पहले नहीं, इसके बाद में डेप्थ चार्जेस चार्जेस लगाए।
हम्म। लेकिन सवाल है कि ये बहुत बड़ा खुलासा है और ये ऐसा खुलासा है जो पूरी कहानी बताई जा रही थी, इसमें रूस को विलन के तौर पे पेश किया जा रहा था कि वो जर्मनी जर्मनी की जनता को ठंड में मारने की तैयारी कर रहा है, बदला ले रहा है। ये कहानी बिल्कुल उल्ट उलट जाती है इस खुलासे से।
इसको तो हम पहले से ही कह रहे हैं कि अगर इसमें किसी का स्वार्थ था, अमेरिका और उन देशों का था, यूके का बात आया। अब लगा जो थोड़ी सी आश्चर्यजनक बात जो निकली है इसमें से, norway के इतना बड़ा शिरकत, वो हम लोगों को आगा, हम हम लोगों को मालूम नहीं था। हम लोगों को लगता था कि डेनमार्क कर सकता है, यूक्रेन खुद कर सकता है, पोलैंड कर सकता है।
यूक्रेन खुद कर सकता है।
देखिए पोलैंड भी यहीं पर है, तो ये सब कर सकता है, डेनमार्क यहाँ पर है, इन सब देशों का स्वार्थ हो सकता है।
जी जी जी। हाँ, norway तो उस लिहाज से दूर हुआ।
norway तो उसको हमें, हमारे निगाह में norway नहीं था। यूनाइटेड किंगडम के बारे में था कि ये बहुत लड़ाई करना चाहते, तो हो सकता है यूके ने किया, उसकी काबिलियत भी है करने की। norway के लिए एक बहुत बड़ा स्वार्थ norway का है, वो हमको याद रखना पड़ेगा कि norway सप्लाई करता है oil and gas, और गैस पाइपलाइन से europe को सप्लाई करता है, तो उनका डायरेक्ट इकोनॉमिक स्वार्थ था।
oil and gas.
तो अगर आप देखें, जो उस पर देखेंगे norway का कितना फ़ायदा हुआ है इस गैस बेचने का।
जी।
सबसे बड़ा फ़ायदा nord stream one and two का पंक्चर होने का सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है norway और अमेरिका को, यूएस को।
हम्म।
तो इसीलिए ये चीज़ उनके द्वारा किया गया है, वो मानना थोड़ा आसान <laughs> लगता है। इसीलिए norway का जो स्टोरी है, जो किस्सा है, हम लोगों को इतना पहले हमारी निगाह में नहीं था, पर जब देखते हैं लगता है कि तो बिल्कुल हो ही सकता है, क्योंकि norway का तो डायरेक्ट फ़ायदा था, वो खुद गैस और बेच पाए।
हम्म। और शायद अब समझ भी आता है कि इतना बड़ा जो क्रिमिनल साइलेंस है, इतना बड़ा खुलासा है, क्योंकि युद्ध चल रहा है, युद्ध के भीतर इस तरह का ब्लास्ट होना, रूस पर सीधे सीधे आरोप लगने की पूरी मशीनरी जारी होना, और जब उसे पंचर करने के लिए खुलासा seymour hersh करते हैं तो आ, उसे तकरीबन ब्लैकआउट कर दिया गया। तो ये एक बहुत ख़तरनाक पहलू है युद्ध का जो एक साल बाद हमारे सामने आया है। तो मुझे लगता है कि प्रबीर, ये बहुत अहम खुलासा है जो बता रहा है कि युद्ध युद्ध के दौरान अपराध किस तरह से साजिशें होती हैं। और ये अच्छा है, मुझे लगता है कि इस बात पे हमें कम से कम संतोष है कि हम पहले दिन से जब ये सारा हुआ था, आप खुलकर बोल रहे थे कि इसमें रूस का हाथ क्यों क्यों नहीं होगा, और seymour hersh का जो खुलासा है वो बता रहा है कि वाकई जो साम्राज्यवादी देश के अपने हित थे वो इसमें काम कर रहे थे।
शुक्रिया। दोस्तों, यह युद्ध बहुत कुछ कह रहा है और यह नक्शा आपको बहुत कुछ बता रहा है। बता रहा है कि किस तरह से इस नक्शे में यह इलाका विश्व कूटनीति के लिए सबसे बड़े जीवंत संकट के रूप में सामने है। और यह संकट इस तरह से है जो europe को, europe के नागरिकों को निगल रहा है, उनको सड़कों पर उतार रहा है, स्ट्राइक्स हो रही हैं और जो साजिशें हो रही हैं उनके बारे में सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ क्लिक पड़ताल दुनिया भर की ही चर्चा कर रहा है। ये खबरें आपको कहीं और नहीं मिलेंगी, इन साजिशों का खुलासा कहीं और नहीं होगा। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक पड़ताल दुनिया भर की।